Hello everyone, good morning to all of you. जैसे कि आपको पता है कि BHPHCL के नोटिफिकेशन के बारे में बहुत लड़के लगातार चिंतित चिंतित है और बहुत बच्चे परेशान हैं। डे टू डे लगातार मैसेज करते रहते हैं कि सर क्या करें, क्या ये फॉर्म आएगा नहीं आएगा, क्या होगा। तो बच्चा जहां तक पहले भी हमने इंफॉर्मेशन आप लोगों को दिया हुआ है, आज भी कह रहा हूं कि जो चर्चाएं चल रही थी वो एक इलेक्शन मुद्दा था और इसके जितने भी ऑफिसर्स थे वो खासकर इलेक्शंस के ड्यूटी को लेके ही व्यस्त हैं, इसीलिए ये एग्जामिनेशन नहीं ली जा सकती है। कल जो एक एक्सपेक्टेड डेट पता चला है कि ये जो एग्जाम है बच्चा आपको 10 जून तक एनी how ये आपको फॉर्म भरवा लेगा। क्या 10 जून तक जो फॉर्म 1 अप्रैल को भरा जाना था, तो ऐसा अब डेट निकल के आ रहा है कि 10 जून के अंदर अंदर ये आपसे फॉर्म भरवा लेगा। इन बातों का ध्यान रहे। तो 10 जून तक बच्चे अब इतने पेशेंस आपने रखा है तो 10 जून तक एक बार जरूर पेशेंस रखा जाए। और हमने तो हमेशा बोला है अगर आपके पास कोई सेकेंडरी ऑप्शन नहीं तो आप इसको अपॉर्चुनिटी बना के चलिए, फॉर्म जरूर भरा जाएगा, एग्जाम जरूर लिया जाएगा, 6 महीने के अंदर सभी प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। तो सभी बच्चे एकदम जम के तैयारी करें, लगातार लगे रहें। इससे रिलेटेड कोई भी समस्याएं आती है या कोई प्रॉब्लम आते हैं तो उसको हम लोग देखते हैं लगातार। क्लासेस रेगुलर चल रही है, प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा करिए, यही अभी हमारे लिए एक बेस्ट ऑप्शन है। तो चाहे आप जूनियर इंजीनियर की तैयारी कर रहे हो या फिर टेक्नीशियन की, दोनों ही बच्चे एकदम जम के लगे रहिए। समय मिल रहा है तो समझिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है। इस अपॉर्चुनिटी को भुनाने की जरूरत है, ना कि परेशान होने की। अनगिनत मैसेज, अनगिनत कॉल्स ऐसे आते रहते हैं कि ये एग्जाम होगा या नहीं, ये वैकेंसी रद्द तो नहीं हो जाएगी, इसकी एग्जाम की तैयारी कितने दिन करें। ऐसे बच्चे खासकर उन्हीं में होते हैं जो तैयारी से अक्सर परेशान हो जाते हैं या तैयारी सिर्फ 2 महीने के लिए करते हैं। बच्चे तैयारी, कुछ वैकेंसी ऐसी होती है जिसमें ज्यादा संघर्ष होता है और उसके बाद उसके परिणाम मिलते हैं, तो बहुत जरूरी है इसकी तैयारी एक पुरजोर मेहनत से की जाए। वैकेंसी बहुत ज्यादा, अगर टेक्नीशियन की बात करें, जेई में जहां तक अपडेट वाली बात थी तो बच्चा अभी भी इसकी कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं है, है ना। चर्चाएं बस होती है कि हाँ सीट तो बढ़ेंगी, बढ़नी चाहिए, जनरल कैटेगरी में कोई सीट नहीं है तो ये बढ़ेंगी, लेकिन इसकी ऑफिशियल कोई जानकारी ना तो रिलीज कर रहा ना किसी तरीके से बता रहा है। कल एक डेट पता चला है कि हाँ 10 जून से पहले फॉर्म जरूर भर दिया जाएगा। तो जो भी बच्चे जो भी लगातार तैयारी कर रहे हैं, थोड़ी बहुत भी परेशानी में है या किसी कारणवश परेशानी में है, तो बच्चा परेशानी को दूर करिए, तैयारी में लगिए, ये आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। हाँ, कुछ बच्चे जो बहुत ज्यादा परेशान है उसके लिए भी मैंने कुछ सोचा है कि देखिए आपके लिए क्या कर सकते हैं, अगर कोई बच्चा ऐसा है जो लगातार लग रहे हैं, ये बेस्ट है मेरे अकॉर्डिंग कि आप लगातार लगे हैं, तैयारी कर रहे हैं तो इसको करते रहिए, इसको छोड़िए मत। ये एक बिगेस्ट और बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है, ये मौका नहीं मिलेगा। चाहे आप जेई के एस्पिरेंट्स हो या फिर आप टेक्नीशियन के एस्पिरेंट्स हो, दोनों बच्चे लगातार लग जाएंगे। टेक्नीशियन वाले बच्चे और जेई वाले बच्चे, आप लोगों के कल एक बार मैं बताऊं, आप लोगों के कोर्स के अंदर कल टेस्ट सीरीज अपलोड हो जाएगा, तो 10-10 सेट दोनों ही बच्चों के टेस्ट सीरीज अपडेट हो जाएंगे Engineers Platform के ऐप पे। इनको कोर्स में बच्चे जो भी एनरोल है लगातार काम कर रहे हैं। दूसरी स्थिति है कि आपके पास अगर ऐसा लगता है कि मुझे कुछ बेहतर अपॉर्चुनिटी है, अगले 2-4 दिन में मुझे कुछ बढ़िया जॉब लग जाना है, या अगले 2-4 दिन में मेरी कोई लॉटरी लग जानी है, जैसे कि ड्रीम्स इलेवन टाइप, तो बेशक बच्चा आप छोड़ दें इसको। अगर कुछ लगता है कि आने वाले 1-2 महीने के अंदर कुछ ऐसे तीर लग जाएंगे, कुछ ऐसे बेहतरीन तैयारी हो जाएगी, तो बेशक आप इसकी तैयारी को छोड़ दें और उस तैयारी में लग जाएं या उस अपॉर्चुनिटी के पीछे भागे जिससे लगता है कि वो हो जाएगा। मुझे पता है कि मोस्टली बच्चों के पास अपॉर्चुनिटी तो बहुत लिमिटेड है, लेकिन फिर भी वो परेशान होते हैं। क्यों? क्योंकि तैयारी 2 महीने के अंदर करना होता है। बच्चे तैयारी के अंदर कई बार 2 महीने लगते हैं, कई बार 6 महीने लगते हैं, कई बार किसी एग्जाम में फाइनल तक होते होते साल भर भी, 1.5 साल भी लगते हैं। तो ये तो अपने अपने चैलेंजेस हैं, अपने अपने स्ट्रगल्स हैं कि किस एग्जाम किस को कैसे किया जाए, या कुछ ऐसी आ, संभावनाएं होती है, कुछ ऐसे ऑप्शंस क्रिएट हो जाते हैं, कुछ ऐसे चैलेंजेस मिलते हैं जिसके कारण आपका वो एग्जाम में डिले होता है। तो बच्चा डिले को एक अपॉर्चुनिटी बनाना है, ना कि छोड़ के भाग जाना है। इससे भागना नहीं है दूर, इसके पीछे लगा रहना है। अगर ऑप्शन में बोला किसी बच्चों को ऐसा लगता हो कि इससे बेहतर अपॉर्चुनिटी तो अगले 2 महीने में मुझे ये मिल रहा है, या फिर किसी को लगता है कि अगले 15 दिन में मैं कुछ ऐसा कर लूंगा इसके कारण मेरी जिंदगी बर्बाद हो रही है, तो बिल्कुल उस चीजों को कर ले, क्योंकि इसकी कोई सर्टेनिटी नहीं है। अभी इसकी कोई फिक्स ना तो दिन है ना तारीख है। कल के डेट में मैंने आपको बताया कि जहां तक पता लगा है कि 10 दिन तक फॉर्म आपके भरा लिए जाएंगे, तब तक सभी प्रक्रियाएं लगभग पूरी हो चुकी होंगी। तो बच्चा एक बार और थोड़ी मेहनत करिए, लगातार जमे रहिए, है ना। जो हर 2 दिन आए दो दिन पे जो भटकने लगते हैं या आए 2 दिन पे उनको लगता है कि अब नहीं, बच्चा वैसे लोग बहुत कम तैयारी करते हैं, यानी वैसे लोग जो तैयारी करते हैं वो सीजनल होते हैं, आज आए तैयारी कर लिए फिर छोड़ दिए। ऐसे लोग थोड़ी सी पेशेंस को रखें, अपनी तैयारी के लिए थोड़ी सी एफर्ट्स लगाएं, थोड़ी सी मेहनत करिए, क्योंकि देखिए आपकी मेहनत से ही कुछ होने वाला है, लगातार लगे रहेंगे तभी कुछ होने वाला है। क्योंकि ऐसा नहीं है कि बहुत लिमिटेड बच्चा है, आप चाहे तो भाग गए तो फिर आ जाएंगे और आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा नहीं है। लगातार जो लगेगा वही आगे बढ़ेगा, इसकी भी गारंटी है बच्चा। तो दो ऑप्शन मैंने आपको बताया। अगर आपको लगता है कि नहीं हमको इससे बेहतर अपॉर्चुनिटी नहीं है, तो बिल्कुल इसमें लगातार लगे रहिए। यहां जो समय मिल रहा है, यहां जो बच्चा आपको टाइम मिल रहा है, ये अपने आप में एक अपॉर्चुनिटी है। अपने आप में बच्चा क्या है, एक अपॉर्चुनिटी है। इसको ग्रैब करिए, ज्यादा से ज्यादा तैयारी करिए। और किसी को ऐसा लगता है कि कोई लॉटरी आई ड्रीम इलेवन टाइप मिल रहा है या अगले दो महीने में कुछ बेहतर हो जाएगा इस एग्जाम को छोड़ने के बाद, तो मेरे अकॉर्डिंग छोड़ देना चाहिए अगर लगता हो कुछ बेहतर हो पाएगा। लेकिन मोस्टली नब्बे प्रतिशत बच्चों के साथ ऐसा नहीं होगा कि इसको छोड़ने के अलावा कुछ बेहतर मिल जाएगा। आप उसी मझधार में रहेंगे, तैयारी उतनी ही करनी होगी। लेकिन अगर तैयारी आप यहां कर रहे हो या SSC je की कर रहे हो या फिर आरआरबी की कर रहे हो, कहीं भी कर रहे हो तैयारी बच्चा, सब में समय लगना होता है, टाइम लगेगा। एक बेहतर अपॉर्चुनिटी आपके लिए जरूर आ रहा है, that is RRB JE. आपको एक देखने को मिलेगा बच्चा RRB JE, तो इसके लिए भी तैयारी करिएगा। सिक्स मंथ के एक्सपेक्टेड डेट है, छह महीना इसके लिए समय बच रहा है, तो पूरी जम की इसके लिए भी तैयारी होनी चाहिए। तो चलिए बच्चा, अगर BHPSL को लेके कुछ और बेहतर अपडेट्स मिलेंगे तो मैं जरूर आपको अपडेट करूंगा। फिलहाल यही अपडेट है कि 10 जून तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे। एक बार मेहनत कर लीजिए बच्चा, सेकेंडरी कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, मुझे पता है नब्बे प्रतिशत लोग लगातार तैयारी में लगे हुए हैं, क्योंकि उसको लग रहा है कि और कोई भी वैकेंसी हो सालों तो सब लगाते हैं, साल साल भर लग जाते हैं। इसीलिए ये एक ऐसा अपॉर्चुनिटी है जहां छह महीने के अंदर सब कुछ हो जाना है बच्चा। तो एक बार लग जाइए जोर से, पूरी हिम्मत के साथ एक बार लग जाइए, तैयारी को एक बार और धार दीजिए बच्चा। तैयारी करने के अलावा छोड़ देने से कोई फायदा नहीं है, फायदा उसी में है कि लगातार लगे रहना चाहिए। धन्यवाद।